दुनिया हैरान है कि Pakistan Cricket Team को हो क्या गया है, Pakistan Cricket Team इतनी नीचे क्यों आ गई है। इंग्लैंड के लेजेंडरी क्रिकेटर KP Kevin Pietersen ने यह सवाल किया ट्विटर पे कि यार जब मैं पाकिस्तान सुपर लीग खेलने आता था, पाकिस्तान तो एक बड़ी तगड़ी और टैलेंटेड Cricket नेशन होती थी, बहुत टैलेंट था पाकिस्तान में, अब क्या हो गया पाकिस्तान को। तो हम इस वीडियो में कोशिश करेंगे कि हम Kevin Pietersen को जवाब दें और ऐसे जवाब दें कि एक ऐसे बंदे ने हमसे पूछा कि यार पाकिस्तान Cricket को क्या हुआ है, जो ज्यादा पाकिस्तान को फॉलो नहीं करता, हमने उसको समझाना है कि यार असल में हमारे ये मसले थे, हमें ये हुआ पाकिस्तान टीम को। अच्छा, अब बड़े लोग इस वीडियो से ट्रिगर होंगे, लेकिन कोई टेंशन नहीं है, सच तो हमने बताना है। तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कि आज Pakistan Cricket का ये हाल हुआ है। तीन गलत डिसीजन जो पाकिस्तान Cricket बोर्ड ने किए, जो पाकिस्तान के लिए एक डिजास्टर साबित हो रहे हैं अभी तक। वो तीन पॉइंट्स कौन से हैं? नंबर वन, जब पाकिस्तान ने मिसबाउल हक को सारा कंट्रोल दे दिया, उनको चेयरमैन नहीं बस बनाया, बैटिंग कोच, सिलेक्टर, पता नहीं क्या कुछ, सारा कंट्रोल मिसबा के ऊपर था। वो एक बहुत गलत डिसीजन था पाकिस्तान का। आपने मिसबा टेस्ट में बड़े अजीम खिलाड़ी हैं, लेकिन आपका मसला ये है आप चीजों को मिक्सअप करते हैं। मिसबा की जो सोच थी वो डिफेंसिव थी। मिसबा ने हमेशा बचा बचा के चलना चाहा कि यार चलो डिफेंसिव खेलते हैं। उसके बाद जो दूसरा सबसे बुरा डिसीजन पाकिस्तान का था वो ये था कि इन्होंने बाबर आजम को कप्तान बना दिया। बाबर आजम पाकिस्तान का नंबर वन बैटर होता था, और मैं अक्सर अपने दोस्तों से ये बात भी करता था, यार पाकिस्तान को बड़ी मुश्किल से एक बैटर मिला है, ये इस पे कप्तानी का प्रेशर क्यों डाल रहे हैं, वो चुप करके अपने रन्स करे, और जब वो रन्स करेगा पाकिस्तान जीतेगी। अब मिसाल के तौर पे मैं अक्सर आपको अपनी वीडियोस में एग्जांपल देता हूं कि 2019 के वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ने जब बर्मिंघम में न्यूजीलैंड को हराया था, बाबर का 100 था उस मैच में, और बड़ा इंपॉर्टेंट मैच था वो पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड कप में do and die. क्या उस मैच में बाबर आजम कप्तान थे? नहीं, सैफी कप्तान था। तो क्यों आज भी उस मैच में बाबर का नाम पहले लिया जाता है? अगेन, क्या वो कप्तान था? नहीं। तो आपको यह समझना है कि कप्तान बनना जरूरी नहीं है, मैच विनर बनना जरूरी है। युवराज सिंह कप्तान तो नहीं है, मैच विनर थे। अभी शिखर धवन रिटायर हुए हैं, कप्तान तो नहीं थे, मैच विनर थे। समझना है आपने इन बातों को कि आपका मैच विनर होना इंपॉर्टेंट है, जो याद रखा जाता है, हमेशा याद रखा जाता है।
इमरान नजीर मिसाल के तौर पे पाकिस्तान के खड़े हो जाते थे तो दूसरे की ऐसी की तैसी फेर देते थे। आज भी लोग पूछते हैं यार इमरान नजीर कहां गया, मैच विनर थे, कप्तान नहीं थे। तो मैच विनर होना लाजमी है। जब आप कप्तानी का प्रेशर ले लेते हैं, और वो भी पाकिस्तान जैसे मुल्क में, पाकिस्तान जैसे मुल्क से मेरा मतलब है जहां पे एक ही स्पोर्ट है, तो इसका मतलब है कि आप पे बेइंतहा, अगर ये लफ्ज ठीक है बेइंतहा, आप पे बहुत ज्यादा प्रेशर होगा, हर मैच के बाद आपको जज किया जाएगा। तो आप पे क्या पड़ी है बुरी कि आपने कप्तानी ले ली। अच्छा, तीसरा जो एक बुरा डिसीजन पाकिस्तान की हिस्ट्री में हुआ है ना, वो रमीज राजा का चेयरमैन बनना था। रमीज राजा ने, एक उर्दू का वर्ड है हल्ला शेरी, रमीज राजा ने बाबर आजम को हल्ला शेरी देना शुरू कर दी। हल्ला शेरी देने का मतलब है कि अंधे वाह सपोर्ट, ब्लाइंड सपोर्ट देना शुरू कर दी। वो इंटरव्यूज में क्लियर कहते थे कि मीडिया में पब्लिकली रमीज राजा पीसीबी चेयरमैन ये कहते थे कि बाबर आजम के अलावा तो दुनिया ही नहीं है, मुझे तो बाबर के अलावा कोई दिखता ही नहीं है। उन्होंने इतनी पावर दे दी बाबर आजम को कि ड्रेसिंग रूम में मसले शुरू हो गए, ड्रेसिंग रूम में मसले शुरू हो गए। मेरे पास बहुत एग्जाम्पल्स हैं देने के लिए कि कहां कहां किस किस प्लेयर को बाबर से मसले रहे हैं ड्रेसिंग रूम के अंदर, लेकिन जब तक ये बातें प्लेयर खुद बाहर नहीं लाते, मैं कोशिश करूंगा तब तक बाहर ना लाऊं, लेकिन ड्रेसिंग रूम के अंदर प्लेयर्स को बाबर के एटीट्यूड से मसले थे। अच्छा, अब मसला ये है, हमारे पाकिस्तान में ना सब कहते हैं यार बाबर का नाम क्यों ही आता है, हर तरफ बाबर का नाम क्यों आता है? क्योंकि वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्लेयर है भाई। आप क्या सारी जिंदगी बाबर का कंपैरिजन विराट से नहीं करते रहे? तो विराट क्या करता था, अपने बलबूते पे अकेला इंडिया को मैच जितवाता था, सिंगल हैंडेडली खड़ा होके ऐसी की तैसी फेर देता था ऑपोजिशन की। वो आपकी सबकी अंदर से ख्वाहिश थी कि बाबर भी ऐसा ही करे। अब इंडिया जब बैक टू बैक मैच हारता था दरमियान में, या अगर कभी बाहर जाके वो अच्छा नहीं करते थे, तो सबसे ज्यादा प्रेशर किस पे आता था? विराट कोहली पे और रोहित शर्मा पे। कोई ये बात नहीं करता था कि ईशान किशन को हमेशा के लिए निकाल के बाहर कर दो, कोई ये बात नहीं करता था कि श्रेयस अय्यर को हमेशा के लिए बाहर कर दो, कोई ये बात नहीं करता था कि ऋषभ पंत को फारिग कर दो। ये बात होती थी कि यार क्या विराट और रोहित आपका फ्यूचर हैं? ये एग्जाम्पल देने का मकसद ये है कि जो आपके टीम के सबसे बड़े प्लेयर होते हैं, सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके ऊपर आती है। ये Cricket का रूल है।
मुझे जिम्बाब्वे के लेजेंडरी क्रिकेटर हैं सिकंदर रजा, उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात कही जो मेरे दिमाग से नहीं निकलती कि Cricket एक टीम गेम है, लेकिन एट द सेम टाइम ये एक इंडिविजुअल गेम भी है। मतलब अगर बाबर पे गेम आ गई है तो वो इंडिविजुअल गेम खेलेगा गेम को फिनिश करने के लिए कि यार वो जिम्मेदारी ले लेगा अपने ऊपर। लेता तो नहीं है, लेकिन एग्जाम्पल दे रहा हूं कि जो एक प्लेयर पे टाइम आ जाता है कि यार मुझे बाकियों पे तो पता नहीं बाकी कुछ कर पाएंगे कि नहीं, मैंने आज नॉट आउट बाहर जाना है और कंट्री को जितवा के जाना है। तो आपको कभी-कभी टीम गेम से निकल के इंडिविजुअल गेम खेलनी पड़ती है ताकि टीम जीते। कितनी खूबसूरत बात है। लेकिन हमारे केस में, हमारे कंट्री में यहां पे अपने 40-50 करके हम आउट हो जाते हैं और बाकी तुम देख लो यार, देखो जरा फिनिश करना है कि नहीं। जबकि मैं हमेशा एक एग्जांपल देता हूं कि जब आप जिंदगी में पहली दफा Cricket खेलना शुरू करते हैं एज ए बैटर, तो आपका कोच आपको हमेशा एक ही बात कहता है कि बेटा मैच फिनिश करके आना है। Cricket जो मर्जी फॉर्मेट हो, is not about scoring your own runs, it's about winning for the team. Makhaya Ntini ने साउथ अफ्रीका से खेलते हुए ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वो 436 के मैच में एक सिंगल ली थी, ये पीछे, और फिर मार्क बाउचर ने आके चौका लगा दिया था मिड ऑन पे। ब्रैकन ने कैच भी छोड़ा था, वो बड़ा जबरदस्त मैच था यार वो। तो वो एक सिंगल आज तक मेरे दिमाग में है, आपके दिमाग में भी है, क्योंकि वो एक रन इतना इंपॉर्टेंट था। क्यों? क्योंकि वो मैच विनिंग नॉक थी। वो एक रन अगर ना होता तो शायद साउथ अफ्रीका वो हिस्टोरिक मैच ना जीतता। एक रन कभी-कभी आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट होता है। तो रन टीम के काम आ रहे हैं, आप टीम को जितवा के बाहर जा रहे हैं, तो भाई आप छाए हुए हैं। अगर आप अपने रन करके नोट आउट बाहर जा रहे हैं और हमेशा ऐसा हो रहा है, कभी तो आप मैच जितवाओ ना। तो बाबर आजम का खैर कप्तान बनना और फिर अल्लाह माफी दे दूसरी दफा उनका कप्तानी ले लेना, कोई भी दुनिया का प्लेयर होता ना वो दूसरी दफा कप्तानी ना लेता। देखें, आपकी ना एक ईगो होती है, आपकी एक सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। अच्छा, बाबर आजम वैसे तो मीडिया में आके कहते हैं कि मैंने कप्तानी छोड़ दी, लेकिन ये सारी दुनिया जानती है कि उनको कहा गया था भाई कप्तानी छोड़ दें या आपको फारिग कर दिया जाएगा। वो पहले ही एक नोट लिख के लेके गए हुए थे, उन्होंने अपनी कप्तानी सो कॉल्ड ये कह दिया कि जी मैं रिजाइन करता हूं, जबकि उनको निकाला गया था। सीधी सी बात है। उसके बाद बड़े लोग उनको डिफेंड करने के लिए आके ये कहते हैं कि जी वो पीसीबी ने खुद ऑफर की थी, बाबर छुन्ना काका सी।
फीडर पीता है वो, बच्चा है वो, उसको नहीं पता था कि यार ये मेरी बेइज्जती की बात है जो मेरे साथ पहले हुआ है, मैं अब just as a player focus करूं। वो कप्तान, इतना प्रेशर लेने की जरूरत क्यों है? मैं हमेशा एग्जाम्पल देता हूं, ये बड़ी गंदी एग्जाम्पल है, मुझे ये एग्जाम्पल नहीं देनी चाहिए, लेकिन इससे बेहतर अगर कोई एग्जाम्पल है तो मुझे बता दे, मैं वो दे दिया करूंगा। अंधों में काना राजा, पाकिस्तान का नंबर वन बैटर है इस टाइम बाबर, अपनी बुरी फिटनेस के साथ, अपनी बुरी फॉर्म के साथ ही still your number one batter. इससे बेहतर आपके पास कोई नहीं है। मिसाल के तौर पे टी ट्वेंटी में बाबर के कितने मसले हैं, ਹੁਣ ਕੋਈ ਆਕੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨਾ ਕਹੇ ਉਧਰ ਟੀ ट्वेंटी ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਨ ਦੇ ਗਏ ਨੇ। पाकिस्तान टीम कहां पे है? पाकिस्तान को चालीस चाहिए हो, बाबर जितवाएगा? कभी भी नहीं जितवाएगा। अपना चौदह बॉलों पे पंद्रह, सॉरी सोलह बॉलों पे पंद्रह करके बाहर आ जाएगा। कितनी गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी यूएसए के मैच में, सुपर ओवर में बाबर आजम खुद आ जाता है बैटिंग करने, मैं कहता हूं मुंह बंद हो जाते लोगों के कि यार बाबर ने आके सुपर ओवर जिताता है, लेकिन नहीं, हम डग आउट में डर के बैठे हुए थे। ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਤੁਹਾਡੇ बाबर रिजवान? देखिए जब आपने फ्रंट से लीड करना होता है ना, आप कहते हैं ऐसी की तैसी यार, क्या बीस बीस मारूंगा एक ओवर में। वो विराट कोहली की बात याद आ गई मुझे कि तुझे गाली निकाली थी विराट ने कि तुझे एक ओवर में इतना मारूंगा। <laughs> तो जो बड़े बैटर होते हैं ना, वो आके लीड लेते हैं, ऐसी की तैसी यार, मैं देखता हूँ कितना को मुश्किल विकेट है, तो वो आप फ्रंट से लीड करते हो। खैर ये कुछ मसले हैं Pakistan Cricket के जिसकी वजह से Pakistan Cricket बहुत नीचे गई। और लास्ट में जो एक अजीब डिसीजन इन्होंने किया, शाहीन शाह अफरीदी को कप्तान बनाना। देखें शाहीन अगर अपनी पीक पे होता ना एज ए बॉलर, तो फिर भी वो एक गलत डिसीजन था कि यार अब फास्ट बॉलर्स की जो फिटनेस है, आप एक बंदे को कप्तान नहीं बना सकते जो सारा साल खेलेगा, शाहीन को रेस्ट भी करनी है, आगे उसके वो वर्कलोड के मसले ये वो सब कुछ चल रहा है। आपने उसकी पीक छोड़ो, उसको तब कप्तानी दी जब वो अभी खुद फिगर आउट उसको करना है कि मेरा पेस क्यों वापस नहीं आ रहा। कोई खड़ा खड़ा शाहीन शाह अफरीदी को छक्के चौके लगा देता है, कोई भी। एक सौ अट्ठाईस पे वो बॉल कर रहे थे पिंडी में, न्यूजीलैंड में भी मैक्सिमम एक सौ पैंतीस छत्तीस पे वो गए थे एज ए कैप्टन। तो इतने गलत डिसीजन जब आप करेंगे तो फिर आपकी Cricket कहां पे जाएगी। इसके अलावा भी बहुत सारे रीजंस हैं जिसपे मेरा ख्याल है किताब लिखी जा सकती है। अगर कोई और रीजन आपके दिमाग में आती है, आप कमेंट बॉक्स में लाजमी लिख सकते हैं।